अच्छी कंप्यूटर की विद्या लेना, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना, अमेरिका जाना, अच्छी नौकरी पाना और वहीं सेटल हो जाना। सबसे ज़्यादा सपना हमारे देश में माँ बाप यही देखते हैं अपने बच्चों की शिक्षा के लिए। कंप्यूटर का युग है मित्रों, और सब कुछ कंप्यूटरीकृत हो गया है और इसीलिए दुनिया भर में कंप्यूटर प्रोफेशनलों की बहुत ज़्यादा डिमांड आ गई है और इस डिमांड के कारण हम भारतीयों की लॉटरी लग गई है, क्योंकि ये विद्या बहुत गहन होती है, लंबा समय लेती है पढ़ने में और व्यक्ति जब एकांत प्रिय होता है तभी ये विद्या उसके दिमाग में घुसती है। बहुत कठिन विद्या होती है कंप्यूटर की, सॉफ्टवेयर की। और आज मित्रों हम इस वीडियो में जानेंगे कि ऐसे जो माँ बाप है जो आकांक्षा रखते हैं कि उनका बच्चा बहुत अच्छी डिग्री ले और अमेरिका चला जाए, अच्छी नौकरी पा ले, वहीं सेटल हो जाए, जीवन का जो उच्चतम मूल्य है वो प्राप्त कर ले, संपन्नता प्राप्त कर ले, पावर को प्राप्त कर ले। और अमेरिका जैसे देश में जब कोई व्यक्ति नौकरी करता है तो लेटेस्ट डेवलपमेंट उसे पता होते हैं अपनी फील्ड के। तो आज मित्रों हम देखेंगे कैसे कैसे हाथ में कौन-कौन से चिन्ह होते हैं जो हमें बताएंगे कि कंप्यूटर की शिक्षा हमें मिल सकती है, विदेश हम जा सकते हैं और सेटल हो सकते हैं क्या। तीन प्रश्न पर ये वीडियो केंद्रित रहेगा। मित्रों नमस्कार, आप सभी का Palm Blog में स्वागत है। और जो दर्शक नए जुड़ रहे हैं मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक कर लीजिए। जीवन ज्योतिष अध्यात्म के मेल से जो अमृत हम प्राप्त करते हैं इस चैनल में, आगे भी वो क्रम जारी रहेगा। तो मित्रों सबसे पहले यदि हम किसी व्यक्ति के लिए देखते हैं कि क्या वो सॉफ्टवेयर में अपना करियर बना पाएगा, तो ठीक है, हम गुरु का पर्वत तो देखेंगे ही, और, और गुरु के पर्वत पे ये भी देखेंगे कि उसका जो ज्ञान है वो कितना सॉलिड है। तो मित्रों हमको गुरु के पर्वत पे ज्ञान देखने को मिलता है। तो गुरु का पर्वत बड़ा हो, मछली बनी हुई हो, कुछ अच्छे चिन्ह बने हो, तो हमको विद्या, पुस्तकीय ज्ञान और ज्ञान ये बहुत अच्छा मिलेगा। अब हम आइए, क्या हम सॉफ्टवेयर में कुछ करियर बना पाएंगे? तो मित्रों जब सूर्य का पर्वत है, ये सूर्य का पर्वत है, ये हमारी रिंग फिंगर से नीचे बैठते हैं सूर्य, और जब सूर्य के पर्वत पर कोई ब्लॉक आपको दिखे बनता हुआ, कोई ब्लॉक आपको कोई वर्ग का साइन, स्क्वायर का साइन बनता हुआ दिखे, तो ये कंप्यूटर सॉफ्ट वालों के लिए तो ये एक राम विद्या के जैसा काम करता है। ये उस चीज़ का कंफर्म कर देता है कि व्यक्ति आर एन डी में बहुत आगे जाएगा और इन्वेंशन भी करेगा। तो आर एन डी में वही लोग आगे जाते हैं जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से जुड़े होते हैं। तो सूर्य के पर्वत पर बनने वाला वर्ग का चिन्ह, स्क्वायर का चिन्ह कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की विद्या की सुलभता प्रदान करता है जातक को। तो जिन जिन जातक जातिकाओं के सूर्य पर्वत है, महिलाएँ अपना लेफ्ट देखें, जिन जिन जातक जातिकाओं के सूर्य पर्वत पर वर्ग बना है, स्क्वायर बना है, सॉफ्टवेयर की शिक्षा उनको बहुत अच्छी सुलभ हो सकती है, पूरी संभावना है हंड्रेड परसेंट। ये तो हुआ पहले सवाल का जवाब। अब दूसरा सवाल, क्या हम फॉरेन जा पाएंगे? अब फॉरेन जाने के लिए मित्रों हमें चलना पड़ता है चंद्रमा पे, और मित्रों चंद्रमा यहाँ बैठते हैं हमारी हथेली में, यहाँ पर बैठते हैं चंद्रमा। अब चंद्रमा जिनके अच्छे होते हैं वो लोग विदेश जाते ही जाते हैं, क्योंकि वह चंद्रमा कारक हैं, हमें ले जाएंगे, हमें फॉरेन से जो संपत्तियां हैं वो भी देंगे हमें, हमारी इनकम भी वहाँ से होगी। कई लोग जुड़ेंगे जो फॉरेनर हैं, और फॉरेनर्स के मध्य जाकर आप अपने प्रायोजन काम और ये सब कर सकते हैं, और आपके पास में एक अच्छी एक्सपर्टीज़ रहेगी। तो चंद्र पर्वत पर हम क्या देखेंगे? तो देखिए मित्रों, चंद्र पर्वत पर फॉरेन जाने की जो लाइनें होती हैं वो यहाँ से भी बनती है, यहाँ भी बनती है, यहाँ भी बनती है, यहाँ भी और यहाँ भी। अब ये ऊपर वाली जो लाइन जब बनती है इस तरीके की जैसे मैंने बनाई है, तो ये दूरस्थ देशों को ले, ये अगर बहुत बड़ी हो गई तब तो व्यक्ति जाएगा, और अगर लक लाइन को टच कर गई तो व्यक्ति जाएगा, कुछ समय रहेगा। या अगर लाइफ लाइन को टच कर गई, ये हमारी लाइफ लाइन है और लाइफ लाइन को टच कर गई तो व्यक्ति वहीं बस जाएगा। तो अब एक बार फिर से मैं बात करूं कि जो ऊपर वाली जब चंद्र पर्वत के अपर मून, ये अपर मून, ये मिडिल मून, ये लोअर मून, तो अपर मून में अगर कोई तिरछी हॉरिजॉन्टल रेखा है जो बढ़ रही है इस तरफ, तब व्यक्ति दूरस्थ देशों में जाता है, जैसे अमेरिका, कनाडा, इन सब देशों में जाता है, ऑस्ट्रेलिया। बीच वाली लाइनें इंगित करती है जो मध्यम दूरी पे हमारे देश से जो देश स्थित है, जैसे हम यूरोप समझ लें, रशिया समझ लें, हम जापान समझ लें और मिडिल ईस्ट तक हम समझ लें। और जिन लोगों के हाथ में नीचे रेखा होती है तो वो इंडिया के यहाँ जो हमारा भारतवर्ष है उसके आसपास का उनको भ्रमण किस्मत में होता है। अब एक नई चीज़ को समझते हैं, इसी उत्तर को।
अगर कोई लाइन शुक्र पर्वत, ये हमारा शुक्र का पर्वत यहाँ से निकलकर चंद्र पर्वत की तरफ चली जाए तो व्यक्ति वहाँ जाएगा विदेश और दूरस्थ देश जाएगा, करियर को लेकर जाएगा, वहाँ अपना प्रायोजन करेगा और वहीं रह जाएगा। ये भी एक रेखा होती है। अगर शुक्र के पर्वत से निकलकर चंद्र के पर्वत तक चली जाए तो व्यक्ति विदेश भी जाएगा और वहाँ रहेगा भी, और हो सकता है वहीं सेटल हो जाए, क्योंकि रेखा बड़ी होती है ये। इसी चीज़ को एक बार और समझते हैं। कुछ रेखाएँ चंद्र पर्वत से निकलकर, ये यही वाली रेखाएँ जो हम ट्रैवलिंग लाइन बताते हैं फॉरेन कंट्री को, यदि वो वहाँ पर छू जाए, लक लाइन को छू जाए, ये लक लाइन है, तब व्यक्ति वहाँ जाएगा और एक काफ़ी लंबे समय वहाँ रहेगा, लेकिन वापस आ जाएगा। लेकिन यही रेखा अगर जीवन रेखा को टच हो जाए या अंदर तक आ जाए, वही रेखा या तो आप यहाँ से बना लें या यहाँ से बना लें या यहाँ से बना लें या यहाँ से बना लें, इन दोनों पर्वतों को, किसको, शुक्र और चंद्र के पर्वत को जोड़ दे कोई रेखा, तो निसंदेह व्यक्ति वहीं सेटल हो जाता है फॉरेन कंट्री में। एक चीज़ अधिक, एक जानकारी और मैं थोड़ा सा इसमें लगा दूं। अगर लाइफ लाइन आपकी नीचे तक चल रही है और यदि लाइफ लाइन में कोई रेखा निकल कर इसको टच कर दे या चंद्र पर्वत की तरफ आ जाए या ज़्यादा अच्छी तरीके से चंद्र पर्वत को छू जाए, ये चंद्र का पर्वत है और ये जीवन रेखा है, और फिर एक ब्रांच अंदर की तरफ भी आ जाए, तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन के उत्तरार्ध में 30-35 के आसपास फॉरेन जाते ही जाते हैं। और अगर ये वाली लाइन कम डार्क हो और ये वाली ज़्यादा डार्क हो, ये वाली लाइन ज़्यादा डार्क हो, यहाँ से निकली है ये लाइन, ये हमारे जीवन रेखा। अब यहाँ पे एक बार मैं फिर से बना दूँ, जीवन रेखा जो निकली है हमारी, यदि वो बाइफरकेट होके एक यहाँ चली जाए और एक अंदर की तरफ आ जाए शुक्र के पर्वत पर, लेकिन ये वाली पतली हो और ये वाली डार्क हो, तो भी व्यक्ति फॉरेन में ही सेटल हो जाता है। तो मित्रों, ये कुछ साइन थे जो आप अपने हाथ में बंधु बांधव और ख़ासकर जो पालक गण हैं वो अपने बच्चों को हाथ में ज़रूर देखें, जो जो इन जिनके बच्चे सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस साल के होते हैं और वो अपनी डिग्री और अपनी ट्वेल्थ के परीक्षा कंप्लीट करने के बाद फॉरेन को जाना, वहाँ सेटल होना, ये सबका सपना रखते हैं। मित्रों, आपको ये वीडियो निस्संदेह पसंद आया होगा। ये सभी बच्चे देखें जो फॉरेन जाने की आकांक्षा रखते हैं, जो सॉफ्टवेयर में अपना करियर बनाना चाहते हैं, ऐसे लोग इस वीडियो को देखकर निसंदेह लाभान्वित होंगे। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए मित्रों। जाते जाते आप सभी लोग देख रहे हैं Palm Blog, बने रहिए, स्टे ट्यून्ड।